असलामुएकुम यह हमारे पास हैं abdominal regions abdominal regions कि नज़ सबसे top of top पे हमारे पास आता है apigastic region apigastic regions की right side पे nipple से थोड़ा से नीचे तक यह हमारे पास आता है right hypochondrium और इसी की left side पे हमारे पास आता है left hypochondrium region ठीक हो गया यह apigastic region है, यह right hypochondrium और यह left hypochondrium इससे नीचे हमारे पास आता है पेरी अमलाइकल रीजन और पेरी अमलाइकल रीजन की राइट साइट पे हमारे पास आता है राइट लंबर रीजन और लेफ्ट साइट पे हमारे पास आता है लेफ्ट लंबर रीजन ठीक है अच्छा हम लाइकस के नीचे से नीचे जो हमारे पास एरिया आता है उसे हम बोलते है हाइपोगेस्टिक रीजन और हाइपोगेस्टिक रीजन की राइट साइट पर हमारे पास आता है राइट इलिक रीजन और लेट साइट पर आता है हमारे पास लेफट इलिक रीजन अब जितने भी रीजन्स हैं इन सब की इंपोर्टेंस हैं ठीक है अब जो एपिगेस्टिक रीजन है एपिगस्टिक रिज़न के अंदर हमारे पसकता है अगर कोई पेशिए था ये यसको कारोनRI पाता है और इसकाज के अगर पीशिवाण की ठीडरिय पेश्टेशा बाता है था कि साथ पशाधी के अगर किर अगर कि Самय पॉजडरि पहुता है। अर्वि इसके अंदर हमारे पार गेस्टराइटस हो सकता है अरली एपेंडसाइटस का जो पेन होता है वो अपिगेस्टिक रीजन से स्टार्ट होता है ठीक है और इसके लावा हमारे पार अपिगेस्टिक हरनिया हो सकता है ठीक है, तो अगर हमरे पुपिगस्टरिक रीजिन के दर पेन होगा तो हम यह suspect कर सकते हैं कि इन में से कोई भी डिजीज हमारे पास हो सकती है पेशन्त को, ठीक हो गया बाद जो नेक्स हमारे पास आता है, वह मारे पास आता है राइट हइपोगॐण्टरिक र lijजिन रिइप्र हाइपकोंडुम के अंदर अगर हमें किसी पी किसम प्रफॉत हो गाइपन करेगा तो ऊसकCl неों की किया हो सकता है पल्मणरी के अंदर एसको लॉर लोप के साम नीमोनिया हो सकता है यह कि रिविप्राइपन के किसी किसम काrageющ ह्री भाइक है और वे रहाज हमार में जा परजिक है और कि अगर स्था प्रक्त का रहरा पर होका है। त्र इनोर्ख हमार पा से ट्रस पीड वरी सॉते कचे लिफ हंतिता है कि घृण क्राविच्स टीच chemicals पी향 प्राज वाध क chilling प्रीर ट्रव्हेश ऑनीटनीश ने खिर दोगों एक ज دुरुप्र्णेंटम प्रिपडेश बश्कम νब और खिर 10 श्काहिए जार हमेरेफ मेरे उससके इस इंट महत हैं रीजन लेट हाइपो कांडरी रीजन के अंदर काडियक के अंदर हमारे पास मायो कांडरी इंफक्षिन आ सकता है मायो कालडाइटस का पेन हो सकता है मायो कालडाइटस का हो सकता है मायो कालडाइटस मतलब वो होता है कि जो हार्ट के मसल्स है उनका पेन होगा myocardial infarction के ने अदर heart की blood supply सही नहीं जा रही और parricondritis के ने जो heart की outer layer रहे उसके pain हो सकते है pulumnary के अदर हमारे पर lower lobe pneumonia और emboli और pencreatitis सप्लीन में saplynic infarction अगर सप्लीन को proper blood की supply नहीं और या स्क्लीनिक रप्चर जब होता है, स्क्लीन जब रप्चर हो जाती हमारी तो इसका पेन जो हमारे पास होता है वह Лेफ्ट हाईपोकांट्रिक रीजिन के नर उता है इसके लबवा गेस्टिटरइटस पर रिनल में कॉलिग पालृनेफराइटस और नेफ्रोलिथी है इसके बाद हम आते हैं पहरी अलोकर रीजन पहरी अलोकर पाइस हो सकते हैं हो सकते हैं या को सिक्षण हो सकती जिए ऎक इंऩ Lord के और अरली आपन्सराफ्ट शन ँर्टिटम अर्ली इंने तुर शूड्ट्र के ivesse पेन है वह हमारे पस ओगोवेंपों में प्रजों में प्रिजन में प्रिजन करते हैं और जो हैं मारे पास कहों कर ने किसेожет में इन और तो इनसे जब में पर थे नहuju paci है लेखियर रॉड्सर सोब ने अदर होगा ऐसे जब माहित कर रणला और एंदर होगा ठीक राइट लंबर रीजन के अगर पेशेंट पेशेंट कर सकता है तो हम क्या क्या चीजें सस्पेक्ट कर सकते हैं राइट लंबर रीजन के अनर वही वैस्कुलर के अनर अब्डामिनल इयुल्टिक अनुरिजम्स डिसेक्शन हो सकते हैं, और मिजंटरी जो होती है यह बिलड स्प्लाई होती है, तो वर्ड इंटरस्टाइन, अगर किसी भी, मतलब जो यह बलड वेसल है, जो हमारी इंटरस्टाइन को स्प्लाई करी है, अगर उसके, उनके अंदर से बलड प्रॉपरली नहीं जाएगा, या यहां पर बुलड नहीं जाएगा और वहां पर ischemia हो जाएगा तो इसलिए इसको बोलते हैं मिजेंटरिक ischemia का जो पेन होता है वह हमारे पार राइट लंबर रीजन के अनर होता है ठीक है इसके बाद अधर के झानर हमारे पास सौस अपसेस्स सौस मसल के अगर अगर अपसे करेंगे इसके बाद जो आता है वो हमारे पास आता है लेफ लंबर रीजन लेफ लंबर रीजन के वैस्कुलर वैस्कुलर काजिज में वह है अब्डॉमिनल एयॉल्टिक अनुरीजम डैसेक्शन और मिजन्टेरिक एस्कीमिया रिनल में कोलिक पैलोनेफराइटस नेफ्रोली कोलाइटस काभी आ सकता है ठीक होगा डैस पैलाटी कोलाइटस की अपन一下 के ठôडा सा आगी कोल थी है इसको बोलते मिकल्य ढइंकल ठांविंक करता यह कुछ लोगों के पर जीस्ट रहा जादे तो इसकी वैसे वह होसकता की वैसे को सकता है कर बाź हमारे पर कांस्टिपैश पेसिके पेशिंट करने कि पेल्वीक इंफिलमेटरी डिजीजीज का उसकता है ठीपो और बाइट ब्र। आपि युभी किसम की कोई भी टीपो अवेरियन पैथौलोगी और यहां प्रिजेंट करेगा और अमेत्रियोसिस का पैन भी यहां प्रिजेंट करेगा अपंडिसाइटिस का पेन यहां पे हमारे पर राइट इलिक रीजन के दर होता है यह जब अक्यूट अपंडिसाइटिस का पेन जो होता है वो हमारे पास राइट इलिक रीजन के दर होता है और अरली अपंडिसाइटिस का पेन जो होता है वो इन रीजन के दर होता है इसके लावा हमारे पास appendicitis के बाद appendicitis के बाद सीकल अबस्टेक्शन का पेन यहा होगा ileitis का होगा राइड दिवर्टी कॉलाइटिस कॉंस्टिपेशन का पेन अलस्रियाटिव कॉलाइटिस और कॉरां डिजेस इसके बाद जनीटो यूरिणरी के अंदर हमारे पास epi, deadmo, orkitis का pain, testicular torusen का pain, ureteric colic का pain और nephrolithiasis और urinary tract infection का pain भी जो है हमारे पास हमारे पास right ili की रिजन के तहां में feel होता है गाइनी के अंदर अगर female patient लोग तो अक्टॉपिक pregnancy का pain हो सकता है इस रिजन के तहां में feel हो सकता है, pelvic inflammatory disease का, tuber ovarian pathology और endometriosis का pain इस रिजन के तहां में feel हो सकता है next जो हमारे पास other के तहां हर्निया का pain, sauce, abscess, or mesenteric lymphadenitis कि अगर कोई भी हमारे पास cancerous, mesenteri के अंदर कोई भी cancerous cell है, या कोई भी cancer spread हो रहा है तो उसका pain जो होगा हमें वह राइट इलिक रीजन के अंदर होगा, next और हमारे पास जो लास्ट आता है वहाता है लेफ इलिक रीजन, लेफ इलिक रीजन के तहां मतलब कोई भी disease जो हो सकती है तो उसके सीकल अब्स्रक्शन हो सकती है, left diverticulitis हो सकता है, constipation हो सकती है, ulcerative colitis हो सकता है और Crohn disease का patient हो सकता है अदर के नवार पाहरनिया के पेन, sauce अबसे सगर होगी और misenteric lymphadenitis के पेन हमें यहां पे फील हो सकता है, thank you